नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Green Spoon Garden में। आज हम बात करने वाले coleus Plant के ऊपर, यानी कि जो coleus Plant होता है इसकी क्या care हमें करनी चाहिए जिससे हमारा plant बहुत अच्छा ग्रो होगा, और क्या-क्या इसकी हमें सॉइल रखनी है, कैसे इसको हमें पानी देना है और क्या लोकेशन इसको हमें देनी है जो हमारा plant बहुत अच्छा ग्रो हो। आप ही मेरा plant देख सकते हैं, ये coleus का plant है और ये सीड से ग्रो हुआ plant है, यानी कि बारिश के मौसम में इसके सीड थोड़े से इधर उधर गिर गए थे और ये plant खुद ही ग्रो हुआ है, इसको मैंने ग्रो नहीं किया। बट जो उसके सीड्स गिरे थे वो इसके मदर plant के थे, वो भी मैं आपको बाद में दिखाऊंगा। बट पहले बात करते हैं कि ये जो plant होता है coleus का, ये एक तरह से आप इसको बोलते हैं कि हाफ scculent plant इसको आप बोल सकते हैं, क्योंकि जो उसकी वुड होती है वो बिल्कुल हार्ड नहीं होती, इसके अंदर थोड़ा पानी होता है और ये एक सॉफ्ट वुड का plant होता है, इसलिए कुछ लोग उसको scculent की वैरायटी में ऐड कर लेते हैं, बट ये उसके अंदर ऐड होता नहीं है, बट कुछ लोग उसको ऐड कर लेते हैं। और ये plant मेनली घर में डेकोरेशन के लिए होता है, आप इसको इंडोर रख सकते हैं, ये plant इंडोर ज़्यादा अच्छा चलता है, बट ये plant को सन भी काफ़ी पसंद है। जो अभी हमारे यहाँ पे मौसम चल रहा है, यानी कि बारिश का मौसम है दिल्ली के अंदर, तो ये इसका फेवरेट मौसम आप इसको बोल सकते हैं। मतलब इसको रोशनी तो चाहिए, सनलाइट चाहिए, बट इसको इतनी सनलाइट चाहिए कि जहाँ पर हल्की सी ब्राइट लाइट हो, यानी कि अगर आप इसको शेड में रखते हैं तो plant आपका बहुत अच्छा ग्रो करेगा। और अगर सबसे जो बुरा मौसम है इसका वो है मई और जून का मौसम, जिसमें गर्मी ज़्यादा पड़ती है। अगर बात करें उसकी सॉइल की, देखिए ये जो plant है इसको वेल ड्रेन सॉइल बहुत पसंद है। जैसे मैंने आपको पहले बताया कि इस plant को कुछ लोग मानते हैं कि ये scculent plant है और जो उसकी, अ, लकड़ी होती है वो बिल्कुल हार्ड लकड़ी नहीं होती, तो इस plant को ऐसी सॉइल चाहिए जिसमें कि आप पानी डालें और थोड़ा पानी वो अपने अंदर रखें और बाकी पानी वो फटाफट से निकाल दे, जैसा कि हम लोग बॉन्साई के अंदर मेनली रखते हैं। तो इस plant को वेल ड्रेन सॉइल ज़्यादा पसंद है। अगर आप इसकी सॉइल बना रहे हैं तो देखिए बहुत सिंपल है इसकी सॉइल बनाना। आप 50% ले लीजिए सॉइल और 30% ले लीजिए आप सैंड, और बाकी 20% आप ले सकते हैं वर्मी कंपोस्ट। आप कोशिश कीजिए कि इस plant के अंदर आप गोबर की खाद ना डालें, वैसे दिक्कत तो उसमें कुछ नहीं होगी, बट गोबर की खाद थोड़ी सी ज़्यादा गर्म होती है तो इस plant के लिए शायद गर्मियों के अंदर वो थोड़ा दिक्कत कर जाए, इसलिए आप इसके अंदर डालिए वर्मी कंपोस्ट। और अगर वर्मी कंपोस्ट से भी अच्छी खाद जो उसके लिए होती है वो है पत्तों की खाद, यानी कि जो लीफ मोल्ड होता है। लीफ मोल्ड पर मेरी वीडियो है, आप कैसे बना सकते हैं, तो वो वीडियो आप मेरी चैनल पर जाकर देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी आपके पास नीचे आ रहा है। तो अगर आप इसके अंदर पत्तों की खाद डालते हैं तो वो बहुत अच्छी होती है। पत्तों की खाद थोड़ी महंगी मिलती है और इजीली अवेलेबल नहीं हो पाती, तो आप इसके अंदर वर्मी कंपोस्ट डाल सकते हैं, जो कि आपको बहुत इजीली किसी भी दुकान पर मिल जाएगा। और क्वांटिटी जैसे मैंने आपको बताया आपको उतनी रखनी है। और थोड़ी सी आप इसके अंदर अगर चाहें तो दो म-, दो चम्मच नीम खली इसके अंदर आप डाल सकते हैं, उससे इसकी सॉइल काफ़ी अच्छी बन जाएगी। अब बात करते हैं इसकी लोकेशन की। देखिए जैसे मैंने आपको पहले बताया वीडियो के स्टार्टिंग में कि इस plant को सनी लोकेशन ज़्यादा पसंद है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप इसको बिल्कुल फुल सनलाइट के अंदर रख दीजिए। इस plant को सिर्फ वो जगह पसंद है जहाँ पर इसको रोशनी मिले।
और रोशनी मिलने के साथ इसको जो मौसम है वो थोड़ा ह्यूमिडिटी वाला ज़्यादा पसंद है, यानी कि जहाँ पर ह्यूमिडिटी अगर होगी, जहाँ पर पानी इसको थोड़ा ज़्यादा मिलेगा तो ये plant वहाँ पर बहुत अच्छे से ग्रो करेगा। और बारिश का जो मौसम होता है वो उसका फेवरेट मौसम होता है, क्योंकि बारिश के अंदर इसको न्यूट्रिशन पूरा मिलता है, क्योंकि जो बारिश का पानी तो plant के लिए बहुत अच्छा होता है, न्यूट्रिशन इसको पूरा मिलता है। दूसरा जो मौसम होता है वो ठंडा हो जाता है और तेज़ सनलाइट नहीं मिलती, तो ये एक तरह से इसका फेवरेट मौसम होता है बाकी और plants की तरह। जैसे आप देख रहे हैं इसके पत्ते के ऊपर कुछ लाल लाल कलर है, ये कलर जो होता है ये एक तरह का नेचुरल कलर है और इसके साथ में जो ये कलर आता है यही इसको खूबसूरत बनाता है बाकी plant से। इस plant के ऊपर कोई भी फल नहीं आता और कोई भी किसी भी तरह का कुछ ऐसी चीज़ नहीं आती जिसको हम खाने में यूज़ कर सकते हैं। ये plant सिर्फ डेकोरेशन के लिए इस्तेमाल होता है और आप इसको घर में इंडोर अपने रूम के अंदर भी रख सकते हैं। वहाँ पर रखिए जहाँ पर इसको या तो ट्यूबलाइट की जो लाइट होती है, ब्राइट लाइट, वो मिल जाए और थोड़ा ठंडा एरिया हो। अगर आप इसको घर के अंदर रखते हैं या रूम के अंदर रखते हैं तो जहाँ पर एसी चलता है या जहाँ पर ठंडक होती है तो ये वहाँ पर काफ़ी अच्छा ग्रो करेगा। और ये जो plant है ये एक मीडियम वैरायटी का plant है, यानी कि ये plant ज़्यादा लंबा नहीं जाता है। मैक्सिमम मैक्सिमम इसकी जो हाइट जाती है वो जाती है दो फीट, दो फीट से ऊपर इसकी हाइट नहीं जाएगी। अब बात करते हैं कि plant को आपको कैसी खाद देनी चाहिए जो आपका plant अच्छे से ग्रो करे और काफ़ी अच्छा ये ग्रो करे। देखिए बहुत सिंपल है, इसको आपको कोई खाद डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप इसको पानी देते रहिए। बस आपको ध्यान रखना है जो इसकी सॉइल है वो वेल ड्रेन होनी चाहिए। अगर वेल ड्रेन सॉइल है और आपने इसको अच्छी लोकेशन पर रखा हुआ है जहाँ पर ठंडक इसको मिल रही है तो ये plant आपका कभी नहीं मरेगा, plant आपका बहुत अच्छे से ग्रो होता रहेगा। अगर आप plant को बुशी बनाना चाहते हैं तो आप इसकी कटिंग करते रहिए, plant आपका खुद ही बुशी बनता जाएगा। जिस भी आपको डायरेक्शन में इसको ग्रो करना है उस डायरेक्शन में इसको आप काट सकते हैं। अब देखिए एक ये टिप्स इसके ऊपर मैं बहुत इंपॉर्टेंट बताना चाहता हूँ जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो plant होता है, कोई भी plant होता है, बारिश के टाइम पे उसमें कई बार काई जम जाती है, फिर कुछ हरा हरा जम जाता है, आपने कई सारे plants में देखा होगा। तो इस plant को वो चीज़ बिल्कुल भी पसंद नहीं है, क्योंकि उससे क्या होगा, सॉइल के अंदर ब्लॉकेज हो जाती है और plant जो है वो हमारा अच्छे से ग्रो नहीं होता है और पानी और हवा इसकी मिट्टी के अंदर सही से नहीं जा पाती। अगर वो चीज़ें हो जाती हैं तो उस plant की जो जड़ें होती हैं वो अच्छे से फैल नहीं पाती और ना वो ग्रो कर पाती हैं। तो इसी कारण से फिर ये plant जल्दी जल्दी मरना शुरू हो जाता है। तो उस केस में आपको plant की इस तरह से गुड़ाई करनी है और गुड़ाई करने के बाद जिस तरह से मैं इसके ऊपर ऐसे मिट्टी चढ़ा रहा हूँ, आपको ऐसे थोड़ी थोड़ी एक या डेढ़ इंच के लिए मिट्टी ऊपर चढ़ा देनी है। इससे बहुत सारे फ़ायदे होते हैं इस plant को। एक तो plant को थोड़ा सा सपोर्ट मिलता है मिट्टी का, दूसरा, जो नीचे की मिट्टी होती है वो ऊपर आ जाती है और ऊपर की मिट्टी होती है जो नीचे चली जाती है, तो उससे सॉइल कल्टीवेशन भी होता रहता है बहुत अच्छे से। जब नीचे की मिट्टी ऊपर आती है तो उसको एयर मिलती है, जो उसकी जड़ें होती हैं उसको एयर मिलती है, तो इससे plant को एक तरह से, जैसे हम लोग एक कमरे के अंदर बंद हो जाते हैं और फिर हम एकदम से बाहर निकलते हैं तो हमें बड़ा अच्छा फील होता है, तो सेम यही इस plant के साथ होता है, इवन हर plant के साथ होता है। तो इस तरह से आप इसकी गुड़ाई करते रहिए पंद्रह दिन में एक बार, और plant आपका बहुत अच्छे से हैप्पीली ग्रो करेगा। और plant को अगर आप प्रोपगेट करना चाहते हैं तो उसका सिंपल ये रीज़न है, जो भी इसकी ब्रांच निकल रही है आप इसको तोड़ लीजिए और तोड़कर इसकी जो कटिंग है वो एक सॉइल के अंदर लगा दीजिए, इसी सॉइल में लगा दीजिए, तो वो फिर से ग्रो हो जाएगा। बस शर्त यह है कि आपकी जो कटिंग है वो तीन इंच से बड़ी होनी चाहिए। जब इसकी कटिंग बड़ी हो जाएगी तो मैं आपको उसको ग्रो भी करके दिखाऊंगा कि किस तरह से इसको ग्रो किया जाता है। और जैसे मैंने आपको पहले बताया कि plant को बुशी अगर आपको बनाना है तो plant की आप कटिंग करते रहिए और जो भी कटिंग इसकी निकलती है आप इसको ग्रो कर कर एक plant से आप कम से कम कम से कम हज़ारों plant इससे ग्रो कर सकते हैं। और बहुत ईजी टू ग्रो plant है ये, बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है और इसके लिए कोई ज़्यादा care करने की जरूरत नहीं है। बस इसकी जो मेन care है वो है गर्मियों के मौसम में मई, जून, जुलाई, ये तीन महीने ऐसे हैं जिसमें ये plant ऑलमोस्ट 99% मर जाता है, क्योंकि मई, जून, जुलाई के अंदर तेज़ गर्मी पड़ती है और वही तेज़ गर्मी इसको बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो उस केस के अंदर आप इस plant को ग्रीन नेट के अंदर रख सकते हैं या फिर आप इसको इंडोर ले आइए जहाँ पर इसको ठंडक मिले, या फिर आप इसको किसी भी एसी के पास रख सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much.